प्रिविद्यार्थियां विलिन का चैप्टर चल रहा है आदर्स और अनादर्स विलिन पढ़ चुके हैं इसी का अंतिम भाग शुरू करने जा रहे हैं इस्थिर क्वाथी मिस्राना इस्थिर क्वाथी मिस्राना जिसे अगरे जी मैं एजियो ट्रोप एजियो ट्रोप कहते हैं दो द्रवों का वह विलियन जो राउल के नियम का पालन करता है आदर्स विलियन कहलाता है जबकी अनादर्स विलियन में पढ़ चुके हैं दो प्रकार के हैं पहला धनात्मक विचलन जिसमें वास्पदाब राउल के नियम से प्राप्त वास्पदाब के मुकाबले बढ़ जाता है दूसरा रिनात्मक विछलन जिसमें राउल के नियम से प्राप्त वास्पदाब घट जाता है इन दोनों का एक्स्प्लिनिशन अपन पढ़ चुके हैं अब क्वाथी का मतलब यहाँ पर क्वथनांक से है हालांकि इलवंद क्लास में पढ़ा है क्वथनांक की परिभासा किसी द्रव का क्वथनांक वह ताप है जहां निश्चित ताप पर उसका वास्पदाब वायू मंदलीय दाब पर के बराबर हो जाता है वायू मंदल ये दाब यहां अपन सामानियत एक वायू मंदल या एक बार लेते हैं ऐसा देखा गया कि जो राउल के नियम का धनात्मक विचलन है उसमें वास्प दाब बढ़ जाने के कारण उसके क्वथनांक में कमी आ जाती है इसे निम्न क्वाथी एजियोट्रोप या उच्च वास्प दाबी विलियन कहते हैं यह राउल के नियम का धनात्मक विचलन का उदारण होगा चुकि दो द्रवों के विलियन में उसका आंसिक वास्प दाब उसकी मोल बिन और सुद्ध अवस्था में उसके वास्प दाब के गुणनफल के बराबर होता है आदर्स विलियन में राउल के नियम को अपने पड़ा है मगर अनादर्स विलियन में जिसमें रिनात्मक अधनात्मक विचलन होता है उसमें वास्प दाब बढ़ जाता है और वास्प दाब बढ़ जाने के कारण उसके कुथनांक में कमी आ जाती है उस निश्चित संगठन पर कंपोजीशन पर हलांकी वे दो द्रव हैं मगर वह अकेले द्रव की भांती कार्य करता है और एक ही ताप पर उबलता है बाइल होता है इसलिए इसको फ्रेक्शनल डिस्टिलेशन से प्रथक नहीं किया जा सकता आगे अपन अलकोहल वाले भाग में पढ़ेंगे जब किन्वन द्वारा अलकोहल का अध्योगिक निर्मान किया जाता है तो जल और अलकोहल का अत्यंत तनु विलियन प्राप्त होता है और उसी से फिर अपन एक रेक्टिफाइड इस्प्रिट प्राप्त करते हैं जल आपका 4.4 प्रतीशत होता है और एथिल एलकॉहल 95.6% होता है एथिल एलकॉहल का क्वथनांक अगर देखें तो सुद्ध एथिल एलकॉहल का क्वथनांक 78.5 या 351.5 केल्विन है जबकि इसका 100 डिग्री सेंटीग्रेट यानि 300 तेहुत्तर केल्विन है मगर इससे बने इस विलियन का अगर क्वथनांक देखा जाए तो वह 351 केल्विन आता है जो दोनों के क्वथनांक से भी कम है यह निम्न क्वाथी एजियोट्रोप कहलाता है निम्न का मतलब है कम जो अपने दोनों के क्वथनांक से कम ताप पर बॉइल होता है एक और उदारण देखते हैं एथिल अलकॉहल वह क्लोरोफॉर्म से बना एक विलियन यहां एथिल अलकॉहल आपका 6.8 प्रतीशत है और बाकी 93.2 प्रतीशत क्लोरोफॉर्म है चुकि क्लोरोफॉर्म का क्वथनांक 334.2 कैल्विन होता है और एथिल अलकॉहल का 351.5 कैल्विन होता है इसलिए इन दोनों के मिस्रण का जो इस रंगठन पर है प्थनांक 332.5 कैल्विन होगा जो दोनों के प्थनांक से कम हैं यहां मैं आपको एक ग्राफिकल रिप्रेजेंटेशन करके समझा रहा हूँ हालांकि बोड की बुक में यह नहीं है यह आपके कॉंपिटीशन में काम में आएगा टेंप्रेचर और मोल भिन के मद्य वक्र खीचा गया है चुकि वास्पदाब धनात्मक विचलन होने के कारण बढ़ जाता है आपके कारण बढ़ जाता है यहां यह मोल भिन्न है और यह ताप है तीनसो इककावन केल्विन पर यह जबकि यह तीनसो इककावन पाइंट पांच था और इसको अगर देखें तो यहां कि यह निम्न क्वाथी ऐजियोट्रोप है दूसरा उच्च क्वाथी आजियोट्रोप या निम्न वास्पदापी विलियन राउल के निम्न के रिनात्मक विचलन में देखा था कि दो द्रवों के विलियन को मिक्सित करने पर जो प्राप्टमेशन है उसके वास्पदाब में कमी आ जाती है अतवायुमंदल दाब के बराबर करने के लिए टेम्परेचर को बढ़ाना होगा अपन कहते हैं उनके क्वथनांक में व्रद्धी हो जाती है यहां दोनों द्रवों का जो वास्तविक सुद्ध अवस्था में हैं क्वथनांक वो तो कम हैं मगर मिस्रन का क्वथनांक जादा है क्योंकि दो द्रवों के एक निश्चित संगठन पर उसका वास्पदाब दोनों घटकों के वास्पदाब से कम हो जाता है अत्वथनांक में व्रद्धी हो जाती है जैसे जल और HCL जल की प्रतीशतता 79.8% जबकि HCL की प्रतीशतता 20.2% यहां जल का क्वथनांक तीन सो टेउत्तर केल्विन हैं और HCL का क्वथनांक 188 केल्विन हैं मगर इनसे बने विलियन का जो क्वथनांक होगा वह 381.6 केल्विन हैं जो दोनों की क्वथनांक से अधिक है यह इस बात की पुस्टी करता है कि दोनों के क्वथनांकों के मुकाबले इस संगठन पर विलियन का क्वथनांक उच्च्च होगा क्योंकि वास्पदाब में कमी हो जाती है यहां राउल के नियम का रिनात्मक विचलन है एक और उदारण देखते हैं जल और नाइट्रिक अमल 68 परसेंट नाइट्रिक अमल और 32 परसेंट जल जो समन्यत प्रयुक शालाओं में होता है इसका विल्यन बनाया गया है जल का क्वथनांक तीन सो ते उत्तर केल्विन है और एचनो थी का 359 केल्विन है मगर इनसे बने विल्यन का क्वथनांक 393.5 होगा 393.5 जो फिर इस बात की पुस्टी करता है कि इसके क्वथनांक में व्रद्धी हो जाती है इसे भी अपन ग्राफिकली रिप्रेजेंट कर सकते हैं झाल ग्राफिकली रिप्रेजेंट कर सकते हैं HNO3, HNO3 का क्वाथनांक था 359, जल का क्वाथनांक था 373, यह इसकी मौल भिन्न है, इस संगठन पर अगर अपन देखें तो इसका क्वाथनांक 393, की 0.5 केल्विन होगा, यह द्रव है, यह द्रव है, यह वास्प है, यह वास्प है, यह इस बात की पुष्टी करता है, की दो ध्रवों का विल्यन, एक निश्चित संगठन पर, राउल के नियम का जो रिनात्मक विछलन है, उसमें उसके कथनांक में व्रद्धी हो जाती है, धनात्मक विछलन है, तो उस विल्यन के कथनांक में कमी हो जाती है, अतब फ्रेक्शनल डिस्टिलेशन प्रभाजी आस्वन से इसे प्रथक नहीं कर सकते हैं, आइडियल और नॉन आइडियल अधात आदर्स वह अनादर्स विल्यन से संबंदित था बाग बूरा हुआ इनके नोट्स में बेज चुका हूं दाइग्राम उनमें और उदारण उनमें दिये हैं आप उनको स्टेडी कीजिए और फिर कोई डाउड है तो इसको फॉन पे या वाटसाप पे पूर्श सकते हैं इसी के कंटिनियूशन में इस चैप्टर का दूसरा भाग सुरू कर रहे हैं वह है अनुसांख्य गोण कॉलीगेटिव प्रॉपर्टीज तनु विलियनों के वे गोण जो उसके रासाइनिक संगटन पर निर्बर नहीं करते अपितो विलियन में उसके कंटों की संख्या पर निर्बर करते हैं मोल्स पर निर्बर करते हैं उनकी मात्रा पर निर्बर करते हैं वे अनुसांख्य गोणधर्म कहलाते हैं जैसे चार आपके कोर्स में है रिलेटिव लोवरिंग आफ वैपर प्रैसर वास्पदाब का आपेक सिक अवन मन दूसरा इलेवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट क्वथनांक का उन्नयन डिप्रेशन इन फ्रीजिंग पॉइंट हीमांक का आवन मन और चवधा है परासरण दाव ओस्मोंटिक प्रैसर यह चार कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज है इन चारों कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज के नोड्स मैं आपको पीडिया फाइल के रूप में अलग से बेजूंगा और इसके बाद मैं अगले वीडियो में इन एक एक गुण की अपन व्याक्या करें अगे वित अनुमेरिकल कॉस्टन त्स ओल